दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फरवरी में शनि अस्त होने वाले, उसका आपकी राशि पे क्या प्रभाव पड़ेगा। शनि एक बहुत मेजर प्लेनेट होता है जो हमारी लाइफ के काफी एस्पेक्ट को संभालता है और जब वो अस्त होता है तो काफी लोगों की बैंड भी बजती है और काफी लोगों को मौज भी आती है। शनि 11 फरवरी 2024 को अस्त होंगे और 18 मार्च 2024 को फिर से उदय होंगे। तो ये जो आपका 30-35 दिनों का जो टाइम पीरियड है, इसमें आपके साथ क्या-क्या हो सकता है, वो कौन सी चीजें हैं जो आपको टाल देनी चाहिए और वो कौन सी चीजें हैं जिसमें अब आपको एग्रेसिव हो जाना चाहिए, इसके बारे में हम डिटेल में आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो इसलिए अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो ये बिल्कुल शुभ मुहूर्त है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देने का। दोस्तों, शनि अस्त हो जाना या आप नॉर्मली जो सुनते हैं ना, ये अस्त हो गया वो मस्त हो गया, इसका मतलब क्या होता है? देखिए, सूर्य एक ऐसी बॉडी है जिसमें बहुत, एक तो बहुत बड़ी है, ऊपर से उसमें बहुत ज़्यादा रोशनी है। जब वो किसी भी प्लेनेट के निकट आ जाता है, पास में आ जाता है, तो उसके उजाले से, उसकी रोशनी से ये वाला जो छोटा सा प्लेनेट है ये दिखना बंद हो जाता है। यही होता है अस्त होने का पूरा कॉन्सेप्ट। बस दिखना बंद हो गया है, है वो वहीं पर। यानी कि अभी क्या हो रहा है, सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं तो शनि वहीं पर बैठे हुए हैं, तो सूर्य के उजाले में अब शनि हमें दिखाई नहीं देंगे और इस फिनोमिना को बोलते हैं अस्त हो जाना। जब भी आप अस्त सुने तो अब उसका मीनिंग आपको समझ में आ गया है। ज्योतिष की परिभाषा में कई सारे ग्रंथों में, किताबों में लिखा है अस्त होने से कुछ नहीं होता है या शनि कभी अस्त नहीं होते हैं, बट एक्चुअल में मैंने अपने अनुभव में जो प्राप्त किया है, प्लेनेट जब अस्त होते हैं या फिर आपकी कुंडली में हो या फिर अचलित भाव में हो रहे हो तो उसका प्रभाव आपको पड़ता है। और इसी चीज को हम आज एक एक राशि करके डिस्कस करने वाले हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं वीडियो में, शुरुआत करते हैं अपनी पहली राशि यानी कि मेष राशि के सभी जातकों के लिए। शनि अभी कुंभ राशि में ग्यारहवें भाव में विराजमान है और वहीं पे ये अस्त होंगे। दोस्तों, ग्यारहवें भाव में होता क्या है, आपके रिश्ते होते हैं, आपके दोस्त होते हैं, आपकी इनकम होती है, आपके गेन्स होते हैं, आपकी जिंदगी के एस्पिरेशंस होते हैं, गोल्स होते हैं, जो आपका सोशल नेटवर्क भी क्रिएट करते हैं, आपके कनेक्शंस को भी शो करते हैं। अब ग्यारहवें भाव में बैठकर शनि तीसरी दृष्टि डालेंगे आपके फर्स्ट हाउस में, जिसे आप लग्न भी कहते हो, जो कि आपकी ओवरऑल हेल्थ, ओवरऑल पर्सनालिटी के बारे में बताता है। फिफ्थ हाउस में भी ये दृष्टि पड़ेगी, जो कि आपकी एजुकेशन, क्रिएटिविटी, संतान का हाउस है, relationships का हाउस है, अफेयर्स का हाउस है। और अपनी दसवीं दृष्टि ये आपके एर्थ हाउस में डालेंगे, जो कि आपकी सेक्सुअलिटी का, आपके बॉस, आपकी अथॉरिटी, आपकी इनहेरिटेंस और आपके इन लॉज, आपके एक्सीडेंट, आपकी सीक्रेसी का हाउस है। अब जब शनिदेव आपके ग्यारहवें भाव में बैठकर अस्त होंगे तो आपको इफेक्ट इन सारी चीज़ों में देखने को मिलेगा। आपकी जो परेशानियां हैं वो भी इन सारी चीज़ों में होंगी, जो चैलेंजेस हैं वो भी इन सारी चीज़ों में होंगे। अगर आपका इंक्रीमेंट होने वाला होगा तो वो अब रुकने की संभावना है। अगर आपको कोई बोनस मिलने वाला होगा तो वो अब रुक जाएगा। कहीं ना कहीं से आपके इनकम के जो साधन हैं वो अब कम होने वाले हैं। अगर आप business करते हैं तो अब तो आपको पीस ऑफ ट्रेड में धीमी गति देखनी ही पड़ेगी। यहाँ तक कि ये भी हो सकता है कि इस दौरान आपको सैलरी थोड़ी सी लेट क्रेडिट हो आपके अकाउंट में। उसके बाद रिश्तेदारों और दोस्तों का घर ये जो है, जिसके मैंने ग्यारहवें भाव की बात करी है, यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि रिश्तेदारों या फिर अपने दोस्तों से विवाद होने का या फिर उनसे धोखा मिलने की यहाँ पर आपको बहुत चांसेस हैं। तो पैसे का लेन देन तो अब आपको बिल्कुल बंद कर देना चाहिए इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, यानी कि आपको रिश्तेदारों दोस्तों के साथ कोई भी उधारी का काम नहीं करना है, वो आपके अगेंस्ट जा सकते हैं। क्योंकि यहाँ से ही आपके आठवें घर में जो देखा जा रहा है, जो इनहेरिटेंस का है, अगर कोई इनहेरिटेंस की बातें चल रही हैं, इन एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी की कोई बातें चल रही है, तो वो भी काम अब डिले हो सकता है, डील बनते बनते यहाँ पर खराब हो सकती है। आपके खिलाफ आपके खुद के जो चाचा मामा ताऊ रिश्तेदार है ये भी जा सकते हैं, आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। हो सकता है कि आपके दोस्त यार जिनको आप जिगरी समझ के बैठते हो वो आपके business के अंदर आपको धोखा दे दे या आपके पीठ पीछे बुराई करें। और याद बढ़िया बात शनि की ये है कि अगर कोई धोखा देता है ना तो वो आपको एहसास करा देते हैं, उसका नकाब उतार के आपके सामने रख देते हैं। तो एक पॉजिटिव बात यहाँ पर यह भी रहेगी, अगर आपके यार दोस्त रिश्तेदार ऐसा कुछ करना चाहेंगे ना तो वो यहाँ पर शनि उनका मुखौटा उतार के आपके सामने रख देगा। ऐसा नहीं होगा कि वो पीठ पीछे अपना काम करके चलेगा और आपको पता ही नहीं चला। ग्यारहवां भाव आपकी ज़िंदगी के एस्पिरेशंस भी होते हैं, आपके गोल्स भी होते हैं जो आप लॉन्ग टर्म के लिए बनाते हैं। अब यहाँ पे शनि के अस्त होने की वजह से आप थोड़ा सा भटकेंगे, आपका मन नहीं करेगा उस डायरेक्शन में अब और ज़्यादा एफर्ट्स करने का, लेजी फील करेंगे और कुल मिला के ज़िंदगी में थोड़ा सा रुक जाएंगे। जैसे पहले जिस स्पीड में आप अपने गोल्स की तरफ जा रहे थे, अब उस स्पीड में थोड़ी सी आपको गिरावट नजर आएगी। यहाँ पे कुछ लोगों में यह भी देखने को मिलेगा कि आप इम्पेशेंटली एक डिसीजन ले लेंगे और उसके बाद गलत साबित हो जाएंगे और फिर आप अपने ऊपर ही डाउट करने लगेंगे इस पूरे टाइम पीरियड के दौरान। शनिदेव यहाँ से अपनी तीसरी दृष्टि आपके फर्स्ट हाउस पे डाल रहे हैं। सबसे पहले बॉडी और बॉडी को बड़ा सुस्त सा आपको महसूस होगा, बहुत डल सा भी फील कर सकते हैं। अचानक से आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आत्मसम्मान में भी थोड़ी बहुत आपको खुद ही डाउट फील होने लगेगा। और एक चीज़ और होगी, आप अपने पेट की समस्याएं फील करने लगेंगे कि यार अब मेरा स्टमक उतना हेल्दी नहीं रहा कि कुछ भी लोहा लक्कड़ में खा लूँ वो पचा ले। अब यहाँ पर ये बहुत सेंसिटिव हो चुका है, अब आपको बहुत सोच समझ कर खाना पीना करना पड़ेगा। कोई गलत डिसीजन लेने से आपको बहुत बचना है यहाँ पर, और स्पेशली वो डिसीजन फाइनेंस से रिलेटेड तो हो तो बिल्कुल रुक जाइए। जैसे आप में से कई सारे लोग ट्रेड करते होंगे, प्रॉपर्टीज़ लेने जा रहे होंगे, इसमें आपको रुक जाना है। नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिविटी इस बार आपको आने वाली है इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बीच में। आपका फोकस तो छूटेगा ही छूटेगा, साथ ही साथ आपको थोड़ी बहुत हेल्थ इश्यूज भी आएंगे, जिसमें मैंने बताया ना पेट की गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम, पैरों से रिलेटेड छोटी मोटी प्रॉब्लम्स भी आपको आ सकती है। अब क्योंकि शनिदेव अपनी सातवीं दृष्टि पंचम भाव में रखने वाले हैं, सातवीं दृष्टि डाल रहे हैं वहां पर और अस्त हो चुके हैं, तो बेबी कंसीव करने जो लोग जा रहे थे उसमें भी रुकावट महसूस कर सकते हैं। रिलेशनशिप में अगर अभी तक कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो वो दूर जरूर हो जाएंगी, लेकिन आप ये भी फील करेंगे कि अब अपने पार्टनर से वो इमोशनल कनेक्शन पता नहीं क्यों गायब हो रहा है, थोड़े से सीरियस रिलेशनशिप को लेकर कम होते हुए नजर आ रहे हैं। थर्ड पर्सन की वजह से थोड़ा बहुत डल माहौल आपके relationships में क्रिएट हो सकता है, लेकिन एक बात अच्छी होगी यहाँ पे आपका इंटेलेक्ट लेवल और ज़्यादा शार्प हो जाएगा।
माइंड से आप और ज़्यादा प्रबल हो जाएंगे, कुछ नया सीखने या क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक एबिलिटीज़ को आप अपनी और ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हैं। शनि देव की दसवीं जो दृष्टि है वो अष्टम भाव पर डालेंगे और इस समय जातकों को बोला जाएगा कि आप गाड़ी घोड़ा पे बहुत बहुत संभल के चलाइए, अदरवाइज आपकी गाड़ी को भी चोट लग सकती है, आपको भी चोट लग सकती है। संभावनाएं हो सकती हैं कि आप इंटीमेट हाइजीन पर भी ध्यान दें, अदरवाइज वहां पर भी आपको कोई हेल्थ इश्यूज नजर आते हैं। आपके पास यहां पर देखा जा रहा है कि शनि देव सडनली आपको नुकसान दे सकते हैं, यानी वही मैंने कहा शेयर मार्केट में ना उछाल और चढ़ाव, आपको बहुत मन करेगा कि अब मैं पैसा लगा देता हूँ, बहुत प्रॉफिट होने वाला है, लेकिन ये अचानक से होने वाले नुकसान को भी दर्शा रहा है। और यहाँ पर मैं आपको ये बात भी बताना चाहता हूँ कि जो शनि है ये अकल्ट को सीखने को बहुत प्रमोट करते हैं। अकल्ट मतलब होता है astrology, न्यूमरोलॉजी या फिर तंत्र विद्या, योगा, आयुर्वेदा, ये सारी चीज़ें। आपकी दिलचस्पी इन सब्जेक्ट्स में इंक्रीज होने लगेगी और अगर आपकी दिलचस्पी इन सब्जेक्ट्स में इंक्रीज हो रही है तो अकल्ट गुरुकुल पे आप जाकर इन सब्जेक्ट को सीख सकते हैं एक अच्छे खासे टीचरों के साथ, फन वे में, ईजी वे में। अब बात करते हैं कि वो रेमेडीज़ क्या है जो आपको करनी चाहिए। देखिए, सबसे अच्छी रेमेडी इस टाइम पीरियड में आपके लिए ये रहेगी कि आप बहुत ज़्यादा फैसले मत लें, डिसीजन मत लें, खास तौर पे वो डिसीजन जो पैसों से जुड़े हुए हैं। दूसरी बात यहाँ पर रहेगी कि अब आपको यहाँ पे हनुमान जी की भक्ति बहुत ज़्यादा फलेगी, या फिर आप पीपल के पेड़ पे जल चढ़ाना भी शुरू कर सकते हैं, या किसी भी तरह से आप श्री हरि से कनेक्ट हो जाएं। अगर आप श्री हरि का हाथ आपके ऊपर है तो ये शनि देव आपको कुछ नहीं कर पाएंगे। अकेलापन आप फील करेंगे इस टाइम पीरियड में, आपकी बाहर जाने से कतराएंगे, लोगों से बातें करने से, नेटवर्किंग करने से कतराएंगे। पर इस अकेलेपन में ना अगर नेगेटिविटी आपको फील हो रही है तो इसको छोड़ना ही बेहतर होगा, बाहर निकलना ही बेहतर होगा। देखिए, अकेलापन गलत नहीं होता। अकेलेपन में अगर आप अपने आप से बातें कर रहे हैं, अपने आप को समझ रहे हैं, तो इससे अच्छी बात और क्या हो जा हो सकती है। लेकिन अगर आप इस टाइम पीरियड में अपने आप को कोस रहे हैं, अपने आप पर डाउट कर रहे हैं, तो आपको ज़रूर बाहर जाना चाहिए। बहुत प्यारा मंत्र है शनि का, ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप आप प्रतिदिन 108 बार कर सकते हैं ताकि इस टाइम पीरियड में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना आए। तो ये था मेष राशि के कैसे जाने वाले हैं ये शनि अस्त का टाइम पीरियड। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं वृषभ राशि के जातकों के लिए। वृषभ राशि वाले जातकों, शनि आपके दसम भाव में अस्त होंगे। कुंडली में दसम भाव आपके कर्म को दर्शाता है, आपके करियर का हाउस होता है, आपके कर्म स्थान का भाव है ये। आपकी जिंदगी में जो बड़े पॉलिटिकल फिगर्स होते हैं, जो बड़े बड़े कनेक्शंस होते हैं, जो आपकी हैसियत होती है, स्टेटस जिसको आप इंग्लिश में बोलते हो, उसको दर्शाता है। यहाँ पर इनकी जो तीसरी दृष्टि है वो ट्वेल्थ हाउस में जाएगी, जो कि आपके खर्चों का स्थान है, आपके फॉरेन ट्रिप्स का स्थान है, आपके रिलीजियस नॉलेज का, स्पिरिचुअलिटी का, आपके मेडिटेशन का, आपके बेड प्लेजर का और आपके सॉलिट्यूड का, आपके अकेलेपन का भी भाव यही है। शनिदेव अपनी सातवीं दृष्टि यहां से डालेंगे चौथे घर में, जो कि आपकी माता का, आपकी प्रॉपर्टीज का, आपके पारिवारिक रिश्तों का या फिर फैमिली इन्वायरमेंट का स्थान यही माना जाता है। आपकी लग्जरी, आपके कंफर्ट का स्थान भी यही माना जाता है। साथ में ये आपकी इमोशनल स्टेबिलिटी का भी स्थान है। शनिदेव यहां से अपनी दसवीं दृष्टि डालेंगे आपके सप्तम भाव में, जो कि आपकी मैरिज है, आपकी business पार्टनरशिप है और आपका पब्लिक अपीयरेंस है या पब्लिक में जो स्टेटस होता है वो यही है। देखिए दोस्तों, दसम भाव में अस्त होने के बाद शनि सबसे पहले आपको आपके काम से बहुत दूर ले जाने की कोशिश करेंगे। आपकी काम करने की जो इच्छा है, लालसा है, वो पूरी तरह से खत्म होने लगेगी। आपका बिल्कुल भी मन अपने काम में नहीं लगेगा और आप देखेंगे कि ऑफिस जाने में का भी अब आपका मन नहीं कर रहा है। आपकी अगर फैक्ट्री है तो फैक्ट्री जाने का भी आपका मन नहीं कर रहा है, आपके business साइट पर जाने का मन नहीं करता है। यानी कि जहां भी आप काम करते हैं, अगर आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो आप सोचेंगे कि भैया यही सबसे सही जगह है, कौन जाए ऑफिस में। और ऑफिस जाते हैं तो चिड़चिड़ापन आपको होने लगेगा, आपको बाहर निकलने का बहुत मन करेगा, यानी कि काम में बिल्कुल भी आपका मन ना लगना, समय ना देना जैसी स्थिति बनेगी। काम में बहुत डिले भी हो सकते हैं। सारे जो आपके काम है ना, जो आपको लगता है कि समय से हो जाएंगे, उसमें भी आप देखेंगे कि कुछ ना कुछ डिले आता ही जा रहा है। यहाँ पर अब हम आगे बढ़ें तो बात करते हैं शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो बारहवें हाउस पर है, जिस वजह से आपका ना विदेश जाने का बड़ा मन करेगा, लेकिन वीजा लगने में समस्या आ जाएगी। आप यह भी पाएंगे कि आपको अब नींद उतनी अच्छी नहीं आ रही है जितना कि आपको पहले आती थी। और यहाँ पर आप ये भी पाएंगे जो सेविंग्स आपने की है वो खर्च होने लग जा रही है। अब देखिए करना क्या है, क्योंकि शनि दसवें भाव में अस्त हो रहे हैं आपके, तो काम से मन हटेगा आपका, लेकिन अब यहीं पे आपकी रेमेडी शुरू हो जाती है। शनि ही प्रॉब्लम बताता है और शनि ही उसका इलाज भी बताता है। भले आपका काम करने का मन नहीं कर रहा, पर आप फिर भी काम करेंगे। और जैसे ही आप देखेंगे कि 18 मार्च को शनि उदय हो रहे हैं, इसी काम का जो आपने बिना मन के किया अपने ऑफिस में या फिर अपने घर में बैठकर, इसका दो गुना रिजल्ट आपको ना मिले तो आप बताइएगा। आपके सीनियर, आपके बॉस अचानक से प्रमोशंस की बातें करने लग जाएंगे और आपको लगेगा कि यार मैं तो काम करने का मन भी नहीं करता था, पर फिर भी देखो यार ये सब कितना हो रहा है। शनि इस टाइम पीरियड में जितनी तकलीफ दे रहे हैं ना, अगर आपने वो एक्सेप्ट कर ली, वो झेल लिया आपने, तो आप पाएंगे कि शनि उससे ज़्यादा मनी आपको देकर चले जाएंगे जो कि आपने अभी तक सोची नहीं थी। हाँ, फॉरेन ट्रैवल जैसा मैंने बताया कि उसमें थोड़ा सा आपको रुकावट देखने को मिल सकती है, लेकिन स्पिरिचुअलिटी की तरफ, धर्म की तरफ आपका बढ़ने का बहुत मन करेगा और 2024 के इस टाइम पीरियड में आप अपने आप की खोज में भी लग जाएंगे। अब शनिदेव यहां से अपनी सातवीं दृष्टि डालते हैं चौथे घर में। अब देखिए शनिदेव यहां बैठकर मां से अनबन थोड़ी बहुत, या फिर मां के स्वास्थ्य में, मां को घुटनों में दर्द या मां को कमर में दर्द होना शुरू हो सकता है इसका प्रभाव से। अगर तनाव बन रहा है आपकी आपकी माता के बीच में या फिर आपके घर वालों के बीच में कोई तनाव आपका बन रहा है, तो यहाँ पर आपको उनको पूरी इज्जत, पूरे रिस्पेक्ट देना है और मुंह पे ताला लगा लेना है। बहुत ज़्यादा बोलना या फिर किसी को क्लैरिफाई करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए राशिफल देखने का मतलब ही यही है कि आपको पता है कि ऐसी कोई चीज़ें हो सकती हैं तो आप उन्हें जितना हो सके उतना अवॉइड करिए। आपका अपने घर को लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाना, घर की स्टेबिलिटी को लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाना, ऐसी चीज़ें आप वहाँ पर फेस करेंगे। इंपल्सिव डिसीजन लेने की कोशिश करेंगे, बट फिर वही कहूँगा, रुक जाइए, ठहर जाइए और इंपल्सिव डिसीजन मत लीजिए। अब यहाँ से शनि की जो दसवीं दृष्टि है वो आपके सप्तम भाव में पड़ने वाली है, जो कि आपके मैरिज का भाव है। अब यहाँ पर जब शनि शादी के भाव में आते हैं, अब शनि ना प्रेम प्रेम की बातें नहीं करते हैं, शनि बातें करते हैं स्ट्रगल की, शनि बातें करते हैं हार्ड वर्क की। तो हार्ड वर्क या फिर अड़चने क्रिएट होंगी आपके अपने business पार्टनर के साथ या फिर आपके स्पाउस के साथ। यहाँ पर भी आपको क्या करना है, कोशिश करना है कि आप अपने स्पाउस या अपने business पार्टनर पर कुछ भी ऐसे बोलने मत लग जाएं। कभी कभी भी हमें गलत फहमियां हो जाती हैं या फिर हम कहीं का गुस्सा कहीं निकालने लग जाते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। अगर आप ये सारी चीज़ें बैलेंस कर ले गए दोस्तों तो आप पाएंगे वृषभ राशि वाले जातकों की जब शनि उदय होंगे दोबारा से, आपको अंदाज़ा नहीं है कि business में, आपके स्पाउस के साथ रिलेशनशिप में, आपके घर में माता पिता के साथ रिलेशनशिप, या फिर आपके फॉरेन के जो एस्पिरेशंस हैं उसमें आपको कितना लाभ होने वाला है। अब कुछ रेमेडीज़ की भी बात कर लेते हैं। जब हम रेमेडीज़ की बात करने लग जाते हैं तो इस दौरान आपको ये समझ लेना चाहिए कि शनि की सबसे बड़ी रेमेडी होती है ऑनेस्टी और डेडिकेशन। जिस कार्य में शनि आपको प्रॉब्लम दे रहे हैं, नहीं करने का मन कर रहा है, लेजीनेस आ रही है, उसी कार्य को कमिटमेंट कर कर पूरा करना है आपको, यही है वो सबसे बड़ी रेमेडी। कुछ चीज़ें हैं, कुछ बातें हैं जो कि आपके लिए ये चीज़ें इजी कर देंगी। जैसे कि आपको यहाँ पर काली चीज़ों का दान शुरू कर देना चाहिए, पीपल के पेड़ पे जल चढ़ाने का काम भी आप कर सकते हैं, या फिर शनिवार के दिन छाया दान, सरसों के तेल में अपना चेहरा देखकर उसको शनि देव पर चढ़ा देना, अर्पित कर देना, ये दान भी आपके लिए सबसे बड़े उपाय रहने वाले हैं। तो ये था वृषभ राशि का कैसा जाएगा ये शनि अस्त का टाइम पीरियड। आपने कितनी चीज़ें अभी से फील करनी शुरू कर दी हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते बात करते हैं कि हमारी मिथुन राशि के जातकों के लिए ये शनि अस्त का टाइम पीरियड कैसा जाने वाला है। मिथुन राशि के जातकों के लिए शनि उनके भाग्य भाव यानी कि नवम भाव में बैठे हैं। यहाँ पर इसका अर्थ ये होता है कि नवम भाव आपके पिता का है, नवम भाव आपके भाग्य का घर है, आपके गुरु हैं, आपके रीति रिवाज है। शनि का असर यहाँ पर ही पड़ेगा। शनि देव इस घर में जातक के बहुत मेहनत करवाएंगे, बहुत काम कराते हैं, भाग्य के साथ बिल्कुल भी नहीं मिलने देते, भाग्य का सहारा बिल्कुल भी नहीं मिलने देते। मगर जब आप शनि देव अस्त हैं तो उनका इन्फ्लुएंस कम है, सूर्य का ज़्यादा है, इसलिए आपको भाग्य का साथ ज़रूर मिलेगा। अब यहाँ पर इसका मतलब यह है कि अगर आप जैसे लेट्स सपोज अब्रॉड जाने की सोच रहे थे, एडमिशन लेना चाह रहे थे, तो अब आपकी बात बन सकती है, आप इस कद, इसलिए कदम आगे बढ़ा सकते हैं। आपके कामों में ज़्यादा अड़चने नहीं आएंगी, क्योंकि नवम भाव ही आपकी दूर जाकर पढ़ने का भी भाव है। तो चाहे आपके काम के रिलेटेड कोई चीज़ हो या फिर आप घूमने के लिए दूर जाना चाहते हो तो भी आप विदेश जा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप प्रयास करना चाहते थे तो बिल्कुल सही समय आ चुका है आपके लिए। अब शनिदेव यहाँ से इलेवेंथ हाउस पर भी दृष्टि डाल रहे हैं। तो दोस्तों यारों, मेरी बात मानिए कि धोखा मिल सकता है आपको। इन्हीं और किससे मिलेगा? इन्हीं दोस्तों और यारों से धोखा मिलेगा। और कैसा धोखा? फाइनेंस का धोखा, या फिर आपका समय व्यर्थ करा दे, झूठे प्रॉमिसेस कर दे। रिश्तेदार भी इसमें शामिल हो जाते हैं कि वो भी आपसे कोई प्रॉमिस करें और फुलफिल ना करें, जिससे कि आपका दिल दुख सकता है। शनि यहाँ से अपनी तीसरी दृष्टि ग्यारहवें भाव पर डाल रहे हैं और ग्यारहवां भाव ही आपके रिश्तेदारों दोस्तों का होता है, इच्छा पूर्ति का भी भाव होता है। ग्यारहवां भाव इच्छा पूर्ति का भाव भी होता है। इसलिए शनि जब यहाँ पर नज़र डालेंगे तो आप पाएंगे कि आपकी इच्छा, आपकी जो एस्पिरेशंस हैं उनमें भी थोड़ी सी कमी आती हुई नज़र आ रही है। और कमी कैसे आती है? देखिए, प्रोक्रेस्टिनेशन से आती है, लेजीनेस से आती है। तो यहाँ से आप अपना जो गोल सेट कर रहे हैं उसमें लेजी हो जाएं, उससे भटक जाएं, और आप प्रोक्रेस्टिनेट करें कामों को लेकर, ये भी हो सकता है। इनकम में भी यहाँ पर प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। यहाँ से अपनी सप्तम दृष्टि शनि तीसरे भाव पर डाल रहे हैं, जहाँ पर हमको पता चलता है कि जो छोटे भाई बहन हैं आपके, उनको कोई, उनके कोई काम बिगड़ जाए, ऐसा भी पॉसिबल है। कोई ना कोई झगड़े में आपके छोटे भाई बहन पड़ सकते हैं या फिर आपके छोटे भाई बहन घर में निगेटिविटी खड़ी कर सकते हैं। तीसरा घर आपके पराक्रम का घर भी होता है, तो जब शनि अस्त देव यहाँ पर नज़र डालेंगे तो आप कहीं ना कहीं अपना पराक्रम भी खो देंगे और अपने खुद के डिसीजन पर भी शक करने लगेंगे, क्योंकि यहाँ पर हार्डवर्क का भी घर है, तो कहीं ना कहीं आप हार्डवर्क से भी दूर जाने लगेंगे, शॉर्टकट्स ढूंढने लगेंगे, ट्राई करेंगे और शॉर्टकट्स में शनि बिल्कुल भी साथ नहीं देते। यहाँ पर बैठा शनि अपनी दसवीं दृष्टि डालेगा सिक्स्थ हाउस पर। सिक्स्थ हाउस होता है आपके शत्रुओं का घर, आपके कर्ज का घर और आपकी नौकरी का घर। तो अगर आप यहाँ पर कहीं इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो वाहन से जाने से थोड़ा सा बचना चाहिए, या फिर इंटरव्यू जाने में विलंब हो सकता है, देरी हो सकती है। अगर आपने कोई ईएमआई बांध रखी है, लोन आपके ऊपर चढ़ चुका है, तो यहाँ पर उन्हें चुकाने में भी देरी महसूस कर सकते हैं। पेट से रिलेटेड कोई डाइजेशन प्रॉब्लम आपको हो सकती है। और कुछ उपाय जो आपको ज़रूर करने चाहिए वो है कि जितना हो सके धार्मिक कामों में अपना मन लगाएं, क्योंकि नाइन्थ हाउस धर्म का हाउस है, इसलिए आप जितना रिलीजियस होंगे, मंदिर जाना शुरू कर दीजिए, पूजा अर्चना जिनको भी आप आराध्य मानते हैं शुरू कर दीजिए, आपको लाभ होगा। वहीं अगर सेहत को लेकर ज़्यादा परेशानी आ रही है तो चीनी के बोरे में काले तिल मिलाकर किसी जगह पर उसको डालकर या फिर किसी ज़रूरतमंद को अलग-अलग चीनी और काला तिल आप दे सकते हैं। पीपल पर जल चढ़ाना भी आपके लिए एक अच्छा उत्तम उपाय होगा। तो ये था कैसा जाएगा मिथुन राशि का शनि अस्त वाला ये पूरा टाइम पीरियड। आपने कितनी बातों से अभी से रिलेट करना शुरू कर दिया है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब आगे बढ़ते हैं, वीडियो में बात करते हैं कि कर्क राशि वाले जातकों के लिए ये टाइम पीरियड कैसा जाएगा। देखिए, शनि देव आपके आठवें घर में होंगे और अब देखें आठवें घर जो होता है वो आपकी आयु का घर होता है, आपकी कितना कष्ट होगा जीवन में, कितनी पीड़ा होगी उसका घर होता है। ये सडन लॉस का भी घर है। यहाँ से शनि अपनी तीसरी दृष्टि से दसम भाव में देखेंगे, जो कि आपके कर्म का घर है। कर्म के घर, घर पे शनि जो अस्त हुए हैं, जब ये दृष्टि डालते हैं तो कर्म से, काम से रिलेटेड कोई ना कोई तकलीफ देते हैं। काम पूरा नहीं हो पाएगा, बीच-बीच में अटकता जाएगा, आप आलस महसूस करेंगे, आप कितना भी प्रयास कर लेंगे कोई ना कोई ब्रेक आपके काम में आ जाएगा। सोचने की क्षमता में भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे शनिदेव अपनी सातवीं दृष्टि आपके दूसरे भाव पे यानी कि धन भाव पर डाल रहे हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको सेविंग्स में दिक्कत आएगी, आप खर्चों को लेकर इन्फ्लुएंस या इंपल्सिव डिसीजन लेने लगेंगे, खर्चे बढ़ भी सकते हैं, जिससे कि आपका महीने का बजट भी इधर उधर हो जाए। जो पेमेंट्स आपकी आने वाली थी उनमें भी रुकावट की संभावनाएं, अटकलें यहाँ पर मौजूद हैं। डिले भी दिखाई देता है कि आपकी जो सैलरी है वो भी डिले हो जाए। अब यहाँ पे शनि जो अपनी दसवीं दृष्टि है वो डालेंगे पंचम भाव में। पंचम भाव होता है विद्या का घर और पंचम भाव होता है संतान का घर भी मेनली।
अब यहाँ पर अगर आपके संतान में जो डिले आ रहे थे अस्त शनि की दृष्टि से वो डिले खत्म हो जाएंगे। बेबी को लेकर कोई परेशानी, कोई कंसीव को लेकर प्रॉब्लम चल रही थी, वो भी यहाँ पे झट से दूर हो जाएगी। और आप अपने relationships में, जो कि आप अभी शादी नहीं हुई और अगर कोई रिलेशनशिप चल रहा है आपका, तो यहाँ पर वो रिलेशनशिप भी अच्छे चलेंगे, क्योंकि जो फिफ्थ हाउस है वो आपके शादी से पहले वाले relationships की बातें करता है। यहाँ पर आपकी एजुकेशन में भी जो अटकलें चल रही थी, एडमिशन नहीं हो पा रहा था, शनि उसे भी ठीक करते हुए नजर आ रहे हैं। क्रिएटिव नजर आ रहे हैं आप, आर्टिस्टिक नेचर आपका बाहर आ रहा है, आपके काम में वो क्रिएटिविटी नजर आ रही है। अगर आप किसी भी क्रिएटिव सेक्टर या आर्टिस्टिक सेक्टर से जुड़े हुए हैं तो शनिदेव अस्त होने से यहाँ पर आपकी इस पावर में इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि आपको फायदा होता हुआ नजर आ रहा है। तो कुल मिला के ऐसा ही जाने वाला है कर्क राशि वालों का ये समय। अब कुछ उपाय जो कि आपको करने चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर हनुमान जी की पूजा करना शुरू कर दीजिए, हनुमान चालीसा पढ़ना शुरू कर दीजिए और शनिवार का व्रत रखा करिए। चमेली के तेल को भी दान कर सकते हैं शनिदेव के मंदिर में। तो ये उपाय कर्क राशि वाले जातकों आप जरूर करिएगा। अभी से आप कितनी बातों से रिलेट करने लग गए हैं कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सिंह राशि वाले सभी जातकों के बारे में। देखिए, सिंह राशि में शनि देव सातवें घर में यानी कि सप्तम भाव में अस्त होंगे। सप्तम भाव में बैठकर अस्त हुआ हुआ शनि सबसे पहले आपकी मैरिड लाइफ पर असर डालता है। कुंभ राशि के ये शनि अक्सर सप्तम भाव में बहुत बुरे फल नहीं देते हैं, क्योंकि ये उनका खुद का घर है। हालांकि ये थोड़ा सा शादी में विलंब करवा सकता है अगर और, और अगर शादीशुदा जिंदगी आपकी चल रही है तो नोकझोंक इस टाइम पीरियड में थोड़ी सी बढ़ सकती हैं। लेकिन हाँ, अगर व्यापारी हैं आप और सप्तम भाव में शनि लेकर आ गया है, क्योंकि अस्त हो रहा है सप्तम भाव में, तो व्यापार मंदा हो सकता है, व्यापार धीरा हो सकता है, ट्रेड में आप स्लोनेस, डिले, ये सारी चीज़ें यहाँ पर नज़र डाल के देख सकते हैं। अब यहाँ पर शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो जाएगी आपके नवम भाव में। नवम भाव पिता का है, तो पिता को हड्डियों का दर्द, हड्डियों में कोई चोट लग जाना, ऐसी समस्याएं आ सकती हैं। लेकिन अगर आपके पिता मंदिर जाते हैं, डेली रिलीजियस कार्य करते हैं, खासतौर पर हनुमान जी की पूजा करते हैं, तो आपको किसी भी तरह से घबराने की ज़रूरत नहीं है। जहां तक देखा जा रहा है आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी का इजाफा ये शनि कर कर जाएगा। अब आपको ये बात समझ में आएगी कि यार कुछ भी हो ना, ज़िंदगी की बागडोर जब तक मेरे हाथ में रहती है ना, ज़िंदगी तभी मज़े में चलती है। और इस चीज़ का एहसास कर कर आप ये बागडोर कितना भी हो सके अपने हाथ में ही रहना लेना चाहेंगे। ये सेवेंथ हाउस आपके पब्लिक रेपुटेशन का भी है, पब्लिक स्टेटस का भी है। तो इस टाइम पीरियड में आप देखेंगे कि लोग आपकी इच्छा पूर्ति के लिए आपकी तारीफ़ें कर रहे हैं, आपको खुश करने के लिए लगे हुए हैं और आपको बहुत बढ़ा चढ़ाकर आपको सराहनों पे रख रहे हैं। लेकिन ये चाटुकारिता और एक जेन्युइन तारीफ में थोड़ा सा फ़र्क आपको समझना पड़ेगा। शनि की तीसरी दृष्टि नवम भाव में ये भी कहती है कि भाग्य का सहारा अब थोड़ा कम मिलेगा, मेहनत से फल ज़्यादा मिलेगा। शनि सीधी सीधी सिंपल बातें करता है दोस्तों कि भैया देखो, मुझे नहीं पता कि भाग्य वाग्य होता क्या है, मुझे सिर्फ पता है कर्म कर्म कर्म। तो अगर सिंह राशि वाले जातकों आपने शॉर्टकट्स लिए तो शनिदेव यहाँ पर खराब हो जाएंगे। आपको मेहनत का और जो लीगल तरीका है किसी भी कार्य को करने का वो करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर शनि आपके कॉन्फिडेंस में कमी नहीं आने देगा, कॉन्फिडेंस बरकरार रखेगा, तेज रखेगा और यही चीज़ें आपके लिए फायदेमंद भी होंगी।
स्वास्थ्य की अगर बात करें तो कुंभ राशि में बैठा, सप्तम भाव में बैठा ये शनि आपको स्वास्थ्य से की कुछ दिक्कतें जो कि आपकी नज़र से जुड़ी हो सकती है, यानी कि आंखों की कोई कमजोरी या फिर आपको पैरों की कोई प्रॉब्लम दे सकता है। यहाँ पर बैठा शनि अपनी सातवीं दृष्टि फर्स्ट हाउस पे डालता है, जो कि आपके लगन है, आपका पहला घर है। यहाँ पर शनि इंसान को बाकियों की नज़रों में गरिमावान बना देता है कि बाकी के लोग ना अब आपको हल्के में नहीं लेंगे। वैसे सिंह राशि को कोई हल्के में लेता नहीं है, लेकिन हाँ अब और ज़्यादा आपका प्रभाव, आपकी गरिमा लोगों में बढ़ने लग जाएगी। आपके अंदर सम्मान और प्राप्त करने की इच्छा जगेगी, जिस वजह से आप कार्य भी ऐसे करेंगे जैसे दूसरों की मदद करना, इमोशनल सपोर्ट दे देना, किसी की फाइनेंशियली हेल्प कर देना, जिससे कि आपकी पब्लिसिटी भी होगी और आप अपने आप में बहुत ज़्यादा खुश होंगे। यहाँ पे जो शनि की दसवीं दृष्टि है वो पड़ती है चौथे घर पे, फोर्थ हाउस पे। फोर्थ हाउस होता है आपकी लग्जरी का, फोर्थ हाउस है मदर का। अब जब शनि की दृष्टि यहाँ पर पड़ती है तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपकी मम्मी जी को कोई हड्डियों का दर्द भी होने की संभावना है। तो पिता को भी, माता को भी सप्तम भाव का शनि दृष्टि डाल सकता है। तो माता का ध्यान रखना है, माता अगर कोई शिकायत करे तो उनमें आपको किसी भी तरह की आनाकानी नहीं करनी है। प्रॉपर्टी में लेकर कोई विवाद चल रहा था तो वो विवाद अभी बढ़ेगा, अभी इतनी जल्दी खत्म नहीं होगा, क्योंकि इस टाइम पीरियड में तो नहीं होगा, क्योंकि शनि अभी अस्त चल रहे हैं। तो ये था कैसा जाएगा सिंह राशि वालों का शनि अस्त का टाइम पीरियड। अब कुछ उपाय आपके लिए बता देता हूँ। सबसे पहला तो अपनी लाइफस्टाइल को बदलिए, अपने ईटिंग हैबिट्स को बदलिए, अपने खाने के तरीके को बदलिए, थोड़ा सा एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए। और आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग हैं, आपकी माता हैं, आपके पिता हैं, प्रतिदिन उनका आशीर्वाद लें, उनकी सेवा करें, उनके पैर दबाएं। ये आपके लिए बहुत अच्छा उपाय है। अगर आपके शनि इफेक्ट ज़्यादा देख रहे हैं नेगेटिव में, तो आपको ये भी करना चाहिए कि आप अपने घर के पश्चिम में या फिर नॉर्थ ईस्ट में हनुमान जी की तस्वीर लगा लें और प्रतिदिन हनुमान चालीसा पढ़ें। तो ये उपाय सिंह राशि वाले जातकों के लिए है। आपने अभी से कितनी बातों में रिलेट करना शुरू कर दिया है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपनी छठी राशि। कैसा होगा शनि अस्त का ये टाइम पीरियड कन्या राशि के सभी जातकों के लिए। देखिए, शनि आपके सिक्स्थ हाउस में बैठे हुए हैं और यहाँ पर बैठकर वो अस्त हो जाएंगे। और ये सिक्स्थ हाउस किस चीज़ का है? बीमारियों का है, दुश्मनों का है और कोर्ट कचहरी का है, लोन का है। अब जब शनि छठे हाउस में बैठकर अस्त होंगे, यहाँ पर विराजमान होंगे, तो सबसे पहले आपको लोन लेने में दिक्कत आएगी। जो लोन अभी तक शेड्यूल हो गया था कि मिल जाएगा, वो डिले हो जाएगा किसी कारण की वजह से। आपका शेड्यूल जो रूटीन आपने बनाया था उसमें इतना व्यस्त हो जाएंगे कि आपको शायद अपने घर परिवार के काम, उनके साथ समय बिताने का भी मौका ना मिले। अगर आप देखें तो बीमारियां यहाँ पे कम अट्रैक्ट करेंगे, लेकिन ईएमआई या लोन की वजह से यहाँ पर उनको चुकाने की वजह से आपको प्रॉब्लम ज़्यादा नज़र आती है। जो लोग कोर्ट कचहरी में मैटरों में फंसे हुए हैं, अभी आपकी तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख और आने वाली है। फैसला आने में विलंब हो सकता है, फैसला आने में देरी हो सकती है। और आप भी यही करिएगा कि फैसला थोड़ा देर आए, शनि अस्त के टाइम पीरियड में ना आए, अदरवाइज आपके फेवर में ना आए, ऐसा भी हो सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। छठे भाव में बैठा शनि अपनी तीसरी दृष्टि आठवें भाव में डालता है और आठवां भाव आपका दुख पीड़ा कष्ट का भाव है, जैसा कि अभी हमने समझा। अब जब शनि यहाँ पे अस्त होकर दृष्टि डालते हैं तो दुख पीड़ा कष्ट को दूर कर देते हैं, लेकिन हाँ फिर भी शनि आपके तलवों में कोई चोट लग वगैरह लगवा सकते हैं, इसलिए थोड़ा ना चप्पल वप्पल पहन के ढंग से चलना शुरू कर दीजिए।
और यहाँ पर देखा गया है कि छठा भाव जो आपका नौकरी का भी है, तो नौकरी में जो लोग इंतज़ार कर रहे थे उनका इंतज़ार अब ये शनिदेव खत्म कर सकते हैं। और यहाँ पर बैठा शनि, जो लोग जेन्युइन हैं, मेहनत कर रहे हैं, जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, कन्या राशि के हैं, यहाँ पर वो उन्हें एक अच्छी जॉब देगा। और कभी पता है क्या, सिक्स्थ हाउस सैटर्न ऐसी जॉब दिलवा देता है जिसकी आपको उम्मीद नहीं थी कि मेरी यहाँ जॉब लग सकती है। इसलिए यहाँ पर एक छोटा सा सजेशन मेरा आपको ये भी है कि ऐसी ऐसी जग-, जगहों पर कंपनियों में अप्लाई करिए जहाँ पे आपको उम्मीद ही नहीं कि मेरी नौकरी लग सकती है, और आप एक बार अप्लाई करके देख लीजिए, शनि देव यहाँ पर अपना कमाल दिखा सकते हैं। शनि देव की तीसरी दृष्टि के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। अब छठे घर का बैठा शनि अपनी जो सातवीं दृष्टि वो बारहवें घर में डालता है। बारहवां घर होता है आपके विदेश का, बारहवां घर ही होता है आपके सेक्सुअल प्लेजर्स का, बारहवां घर होता है आपके इन्वेस्टमेंट का, मेडिटेशन का, हॉस्पिटल का और जेल का भी। बारहवां घर खर्च का भी होता है। जब शनिदेव यहाँ पर, अ, दृष्टि डालेंगे तो आप पाएंगे कि आपके खर्चे रुक नहीं रहे हैं, वो बढ़ते ही चले जा रहे हैं, उनमें कोई ठहराव नहीं आ रहा है। अब अनायास का खर्चा हो रहा है, देखना अपने ऊपर नहीं खर्च करोगे, आप खर्च करोगे दूसरों के ऊपर, घर वालों के ऊपर, और आपके इन बेहिसाब खर्चों की वजह से आप कई बार सोच विचार में भी पड़ जाएंगे और आपको नींद आने में भी समस्या हो जाएगी कि यार पैसा और कैसे कमाएं, धन और कैसे जुटाएं, क्या मैं पीछे तो नहीं छूटता जा रहा हूं, लोग मुझसे आगे तो नहीं निकल गए। इस तरह के विचार आपके मन में आ सकते हैं। अब आगे बढ़े, शनि की सातवीं दृष्टि को हमने समझा। अब यहाँ पे शनि की जो दसवीं दृष्टि होगी वो जाएगी आपके तीसरे घर पर। जो भी आपके मन में होगा यहाँ पर आप बोल दीजिए, वो होने की संभावना बढ़ जाएगी। आपके मन में जो चीज़ें अटकलें बनी हुई हैं, किसी के लिए कोई इमोशन या ऑफिस का जुड़ा कोई काम, आप उसे लोगों को बताना शुरू कर दीजिए कि तुम्हारा ये दिक्कत हमें कर रही है, आप मेरी प्रमोशन नहीं कर रहे हो। आप बताएंगे, लोग समझेंगे और आपको, आप उन्हें कन्विंस कर ले जाएंगे। अगर सही शब्द होगा तो ये है। और ख़ास तौर पे जो लोग मार्केटिंग से जुड़े हुए हैं, ओहो हो, आपके लिए तो ये समय सबसे ज़्यादा अच्छा है। सेल से जुड़े लोग अपना टारगेट पूरा करेंगे, इवन उससे भी ज़्यादा आगे निकल जाएंगे। कुछ छोटी सी एक ट्रिप करोगे आप इस टाइम पीरियड में, भाई बहनों का साथ यहाँ पर मिलेगा। छोटा भाई अगर घर में कोई है तो बहुत बदमाशी करेगा, जिस वजह से आपका थोड़ा सा दिमाग खराब हो जाएगा, लेकिन है तो वो छोटा भाई, आप माफ़ भी कर दोगे। शॉर्टकट्स लेने से फिर यहाँ कहूँगा बचना चाहिए, क्योंकि ये पराक्रम का हाउस है, थर्ड हाउस। तो यहाँ पर आपको अपनी मेहनत, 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 कर्म, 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 इन पर ही आपको ध्यान देना है। रेमेडीज़ के तौर पर कन्या राशि वालों, आपको सूर्य उदय के समय ही अपना दिन शुरुआत करना है, सूर्य को जल चढ़ाना है, अनुलोम विलोम करना है, 10 से 15 मिनट हनुमान चालीसा का पाठ करना है, और अगर चींटियों को आटा डाल सकते हैं तो ये भी सबसे अच्छा एक उपाय आपके लिए है। ये उपाय आप करिए और देखिए शनि अस्त नहीं, शनि आपके मस्त हो जाएंगे। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तुला राशि के जातकों के लिए। तो तुला राशि वाले जातकों, पंचम भाव में शनि देव आपके रिलेशनशिप के लिए काफ़ी ठीक असर देते हुए नजर आ रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो ब्रेकअप चल रहा है या तना-तनी चल रही, लड़ाई झगड़ा चल रहा है, शनि अस्त के टाइम पीरियड में इतना प्यार करोगे एक दूसरे को क्या बताएं। इवन जो मैरिड कपल हैं वो अपने बच्चों की प्लानिंग भी इस टाइम पीरियड में कर सकते हैं और जिनकी डिलीवरी डेट आसपास है बहुत ही आराम से आपकी डिलीवरी होगी, किसी तरह का कोई कष्ट आपको नहीं आएगा। पंचम भाव आपके विद्या का घर भी है, तो कुछ नया सीखने का, कोई नई विद्या अर्जित करने का भी मन आपका हो सकता है और शनिदेव यहाँ पर अस्त होकर आपको परेशान नहीं करेंगे, आपको अच्छे रिजल्ट ही देंगे। यहाँ पर बैठा शनि अपनी तीसरी दृष्टि डालता है सातवें घर पर। सातवां घर विवाह का घर है, पार्टनरशिप का घर है, पब्लिक स्टेटस का घर है। ऐसे में आप देखेंगे कि जो लोग विवाह के लिए तैयार हो रहे थे, थोड़ा सा विलंब, थोड़े सा डिले वहाँ पे हो रहा है। लड़के वाले या लड़की वाले कुछ और ज़्यादा नखरे करने लग गए हैं, ऐसी भी समस्याएं आ सकती हैं। लेकिन यहाँ पर आप कोई अपनी नई हॉबी भी डेवलप करते हुए नजर आ रहे हैं। ज़्यादातर मूवीज़ देखना या बाहर जाना, टूर एंड ट्रैवल करना, ऐसी चीज़ों पर भी आपका ध्यान पूरा का पूरा जा रहा है। शनि देव की तीसरी दृष्टि सेवेंथ हाउस में पड़ने से पार्टनर आपको धोखा दे दे, पार्टनर आपके पीठ पीछे कोई गलत कार्य कर दे, ऐसी चीज़ भी हो सकती है। तो अपनी अपनी तीसरी दृष्टि अपने पार्टनर पे ज़रूर रखिएगा, वो चाहे business पार्टनर हो या फिर आपका लाइफ पार्टनर ही क्यों ना हो। यहाँ पर पंचम भाव में बैठा सैटर्न अपनी सातवीं दृष्टि ग्यारहवें घर में डालता है, जो कि आय का यानी कि इनकम का हाउस है। और शनि जब इनकम के हाउस में दृष्टि डालते हैं तो आपके जो पैसे हैं वो स्लो स्लो आएंगे, धीरे धीरे आपका पैसा आपके पास आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपके यार दोस्त आपका समय व्यर्थ करवाने के लिए पूरी कोशिश करेंगे, किसी ना किसी तरह से वो अपना काम आपको देना चाहेंगे, आपसे कहेंगे मेरा काम है मेरे साथ चलो, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप फंस गए तो आपका समय जाएगा, समय व्यर्थ होगा, वो समय जो आप अपने ऊपर लगा सकते थे। रिश्तेदारों से भी यहाँ सावधान रहने की उपेक्षा की जाती है। साथ ही साथ ये भावना लालच का भी है, इच्छाओं का भी है। तो हो सकता है सैटर्न के इस टाइम पीरियड में आपके अंदर ऐसी इच्छाएं डेवलप हों जो कि आपकी और आपके परिवार के लिए थोड़ी टॉक्सिक हैं। ज़रूरत नहीं है उन इच्छाओं को यहाँ पे डेवलप करने का, उन्हें जितना हो सके उतना आपको शांत रखना है। अब बात करते हैं शनि की जो दसवीं दृष्टि है, दसवीं दृष्टि पड़ेगी कहाँ पर? पंचम भाव में बैठा शनि अपनी दसवीं दृष्टि सेकेंड हाउस में डालता है और ये सिर्फ शनि है जो ये काम कर सकता है। और विश्वास मानिए कि सैटर्न की दृष्टि जब आएगी सेकंड हाउस पर तो परिवार में थोड़े झगड़े ज़रूर होंगे, खाने पीने की हैबिट्स आपकी खराब होगी, पेट खराब होगा, लेकिन पैसा कमाने का भी यही सबसे अच्छा समय है। जी हाँ, मैंने बोला कि इनकम आपकी धीरे धीरे आएगी, लेकिन वो इनकम कितनी है, वो दस रुपये है कि दस लाख है, ये आपका सेकंड हाउस डिसाइड करेगा। भले दस लाख धीरे धीरे आए, जमाएंगे, मजा आएगी। यहाँ पर आप अपने रूटीन पे ध्यान दीजिए, अपने खाने पीने पे ध्यान दीजिए, उनको बिल्कुल दुरुस्त रखिए, अपने सेहत पे ध्यान दीजिए और अपने काम पे ध्यान दीजिए। और देखिए सेकंड हाउस का सैटर्न करोड़पति बना देता है लोगों को। मैं उतने वादे तो नहीं कर रहा हूँ आपसे, ना ही आपको इतना सोचना भी चाहिए, बट हाँ शनि यहाँ पर धन दे सकते हैं। तो अगर आप व्यापारी हैं या फिर आप जॉब के लिए प्रमोशन की तलाश कर रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट समय है अपने व्यापार में रिस्क लेने का, उन्हें आगे बढ़ाने का। वीडियोज़ में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं वो कुछ उपाय जो कि आपको ज़रूर करने चाहिए। सबसे पहले तो इन लोगों को आप सूर्य देव की आराधना पूजा सूर्योदय के समय ही करनी चाहिए। सूर्य को जल भी चढ़ा सकते हैं, जितना हो सके आपकी इच्छा है। खाने पीने से रिलेटेड चीज़ों का डोनेशन आप ज़रूर करिएगा। सैटरडे सैटरडे भी कर सकते हैं और अगर आप सक्षम हैं तो हर दिन भी कर सकते हैं। फाइनेंशियली इनसिक्योर होने से आप बच जाएंगे, कॉन्फिडेंस में कमी आने से भी आप बच जाएंगे। तो ये वो उपाय हैं जो आप कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के बात करते हैं कि कैसा जाएगा शनि अस्त का ये टाइम पीरियड वृश्चिक राशि के सभी जातकों के लिए। वृश्चिक राशि के बारे में जिसके चौथे घर में शनि देव अस्त होंगे, अगर देखा जाए तो पारिवारिक सिलसिलों में, पारिवारिक माहौल में आपको यहाँ पर थोड़ा तनाव देखने को मिलेगा। तनाव का माहौल बन सकता है, आपस में घर वाले लोग किसी बात पर बहस कर सकते हैं जिससे कि आप बहुत पीड़ित हो जाएंगे। माता की रिस्पेक्ट करनी आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि चौथा घर माता का भी होता है। अब एक घर में जो बुजुर्ग हैं ना, इनसे बैठकर थोड़ा डिस्कशन करिए, ठीक है, क्या आपने क्या किया था पुराने टाइम में, मेरी स्थिति ये चल रही, मुझे क्या करना चाहिए, अभी आपका क्या प्लान है, आप खुश तो हो या नहीं हो, आप पूछिए इनसे। ये भी एक बहुत बड़ा उपाय ज्योतिष में माना गया है कि जो बच्चे अपने बड़े बुजुर्गों के साथ बैठकर समय बिताते हैं उनके पारिवारिक माहौल कभी ख़राब नहीं होते और जीवन में कंफर्ट भी बना रहता है। माता के साथ कम्युनिकेशन गैप अगर है तो उसे ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर अस्त शनि माता के साथ कम्युनिकेशन गैप करवा सकता है, टॉक्सिक रिलेशन भी आपका आप ही के घर वालों के साथ बना सकता है। तो कुल मिला के आपको यहाँ पे फोर्थ हाउस अस्त कंबस्ट सैटर्न में अपने परिवार का ध्यान बहुत देना है। कई बार ना हम बस चुप रहें तो सब ठीक हो जाता है, लेकिन अगर हम सब बोल बोल के ठीक करना चाहें तो कुछ भी ठीक नहीं होता है। चौथे भाव का बैठा शनि अपनी तीसरी दृष्टि छठे भाव में डालता है और छठे भाव आपकी जॉब नौकरी का है। नौकरी में तबादला हो जाना, नौकरी बदल जाना या फिर इम्पल्स में आकर नौकरी छोड़ देना जैसी चीज़ें आपके मन में आएगी। याद रखिएगा ये समय शांत होने का है, चुपचाप बैठने का है। चुपचाप बैठना या कोई भी फैसला ना लेना भी जीवन में बहुत बड़ा फैसला होता है। अब यहाँ पर बैठा सैटर्न अपनी सातवीं दृष्टि दसम भाव में डालेगा, प्रमोशन कराने के चांस है। प्रमोशन कैसे होगा? आपने कहा छठे भाव में तो आप ये कह रहे हो, दसवें भाव में तो आप ये कह रहे हो, जॉब बदल के जाओगे वहीं पे प्रमोशन मिल जाएगा। यानी कि आप जिस नौकरी में हैं अगर वक्त आ चुका है उसे बदलने का, आपको लग भी रहा है तो आप उसके लिए प्रयास कर सकते हैं। अगर सब ठीक लग रहा है तो इतना चिंता लेने की बात नहीं है। तो दसम भाव में शनि की दृष्टि इंसान को अपने काम के प्रति बहुत ज़्यादा पंक्चुअल भी बना देती है और अपने काम के प्रति वो किसी भी तरह की इलीगल चीज़ नहीं कर सकता। चतुर्थ भाव में बैठा हुआ शनि यहाँ पर आप अपनी दसवीं दृष्टि लग्न में डालेगा, पहले हाउस में डालेगा। थोड़ा सा ना पेशेंस खोते हुए नजर आएंगे आप, परसीवरेंस से काम लेने की यहाँ पर सलाह दी जाती है। सेटिस्फाई जीवन में कम नजर आएंगे और अपने आप को ये समझाते रहेंगे कि अभी मुझे रुकना नहीं है, मुझे आगे बढ़ना है, किसी भी तरह का कार्य मुझे दो, मुझे काम करना है। तो ये तरह की जो जोश है ना, ये सैटर्न भी आपके मन में भरेगा। लेकिन ये शनि ना आपको सब कुछ आसानी से नहीं देगा। ये शनि पहले एक टेस्ट फेंकेगा आपके सामने और उसके बाद अगर आप उस टेस्ट में पेशेंस दिखाते हैं, घबराते नहीं हैं, चिलमिलाते नहीं हैं, तो ये सैटर्न आपके लिए फेवरेबल हो जाएगा। थोड़ा सा अट्रैक्टिव भी लगेंगे इस टाइम पीरियड में, इन्फ्लुएंस करने में कामयाब हो गए लोगों को, लीडरशिप की क्वालिटी भी आपके अंदर बढ़ती हुई नज़र आती है, कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम भी बढ़ता हुआ नज़र आता है। इसलिए ये सैटर्न मैं कहूँगा कि ना तो बहुत अच्छा ही है ना ही बहुत ख़राब है आपके लिए। कुछ उपाय जो आपको ज़रूर करने चाहिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको खुद से पेशेंस सीखना है, कोई और सिखाने नहीं आएगा। हर शनिवार को मंदिर जाकर शनिदेव को सरसों का तेल चढ़ाना है, काले तेल का दिया जलाना है और हनुमान जी की जितनी हो सके उतनी पूजा अर्चना आपको करनी चाहिए, नहीं तो सिंपल हनुमान चालीसा भी आप पढ़ सकते हैं। तो ये था वृश्चिक राशि का कैसा जाएगा शनि अस्त का टाइम पीरियड। आपने अभी से कितनी बातों में रिलेट करना शुरू कर दिया, कॉमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि कैसा जाएगा शनि अस्त का ये पूरा टाइम पीरियड धनु राशि के सभी जातकों के लिए। धनु राशि वाले जातकों, शनि तीसरे भाव में अस्त होंगे आपके लिए। तीसरा भाव आपके बाहुबल का है, तीसरा भाव आपके पराक्रम, आपके हार्डवर्क का है, आपके छोटे भाई का भी है। तीसरा भाव से ही आपकी छोटी-छोटी ट्रिप्स देखी जाती हैं, इसलिए मैं कहूँगा कि अपने इस टाइम पीरियड में ना आप छोटी-छोटी ट्रिप्स ज़रूर करेंगे, जिसकी वजह से आपकी बिगड़ी हुई चीज़ें बनने लगेंगी। आप यहाँ पर हो सकता है कि ऑफिस भी बदल सकते हैं अगर कोई business चला रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके लिए अपने आप का स्टैंड लेना अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। अपनी ज़ुबान को अब लोगों के सामने रखना भी ज़रूरी हो गया है, तब जाकर आपके परिश्रम का आपको फल मिलेगा। शनि खुद परिश्रम की बात करते हैं और वो परिश्रम के हाउस में ही बैठे हैं, तो ये चीज़ आपके लिए अच्छी है। लेकिन इस दुनिया जैसी है ना, जो दिखता है वो बिकता है, इसलिए आप अपनी बातें आगे आकर बोलेंगे और अपने करेज को लोगों को दिखाएंगे, डिटर्मिनेशन को लोगों को दिखाएंगे, जिस वजह से आप लोगों की नज़रों में आएंगे। जब दिखेंगे तो आप बिकेंगे भी। अब यहाँ पे बैठा हुआ शनि अपनी तीसरी दृष्टि डाल देता है पांचवें घर में। पांचवा घर आपकी संतान का है, आपके, अ, पढ़ाई लिखाई का है और आपके बौद्धिक क्षमता का भी है, आपके लव अफेयर्स का भी है। शनि अस्त होकर जब पांचवें भाव में दृष्टि डालेंगे तब यहाँ पर आपके लव अफेयर्स में, आपके प्रेम मोहब्बत में कुछ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं और सबसे ज़्यादा आपके संतान होने में कोई डिले हो सकता है। तो जो कपल बेबी की बेबी कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं उनको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम से गुजरना पड़ सकता है। यहाँ पर बैठा शनि अपनी जो सातवीं दृष्टि है वो नवम भाव में डालेगा। नवम भाव आपके पिता का है, नवम भाव आपकी दूर जाकर पढ़ने वाली एजुकेशन का भी है। तो अस्त शनि जब यहाँ पर डालेगा तो कहेगा भैया भाग्य कुछ नहीं, जो है कर्म है। आपको मेहनत करवाने में आपको मोटिवेट करे, अंदर से ही वो फीलिंग आएगी कि अब आप मोटिवेट हो रहे हो, मेहनत करना चाहते हैं। पिताजी के स्वास्थ्य का आपको यहाँ पर ध्यान रखना चाहिए। कोई गुरु, कोई टीचर, कोई अध्यापक अगर आपके हैं और वो आपसे मिलते हैं तो उनके ज़रूर पैर छूइए या फिर अपने पुराने अध्यापकों को ज़रूर फ़ोन कर कर उनसे बातें करिए। यहाँ पर बैठा Shani most of the cases में अच्छा ही माना जाता है, पर शनि का एक नेचर है कि वो थोड़ा सा स्ट्रगल देंगे, वो थोड़ा सा डिले कराएंगे चीज़ों को, इसलिए यहाँ पर पेशेंस और परसीवरेंस रखने की बात में भी मैं आपको सलाह दूंगा। यहाँ पर बैठा शनि आपके लिए देखना इतने ज़्यादा रास्ते खोलेगा कि आपको लगेगा कि भैया मेरे पास तो 24 घंटे में काम कैसे करूं इतना सारा। ये स्थिति भी शनि ला के रख सकता है, लेकिन बस मेहनत करनी है, कर्म करना है, शनि को संभालना है, शनि को सही करना है तो कर्म करना पड़ेगा। यहाँ पे बैठा शनि छोटे भाई की सेहत में या फिर उसके काम धंधे में भी कोई मंदी ला सकता है। तो यहाँ पर अगर ऐसी कोई सिचुएशन आप देखें तो जो उपाय मैं आपको बताऊंगा वो आप खुद ज़रूर करिएगा ताकि आपको और आपके भाई को किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। अब तीसरे भाव में बैठा शनि अपनी दसवीं दृष्टि डालता है द्वादश भाव में, और यहाँ पर बैठा शनि आपके खर्चे बढ़ा देगा। अब देखिए खर्चे बढ़ते हैं तो लोग, कई लोग खुश हो जाते हैं कि भैया खर्चा होगा तभी जब पैसा आएगा मेरे पास। तो यहाँ पर ये स्थिति बनेगी कि जितना आ रहा है उतना खर्च हो जा रहा है। और इससे बचने के लिए आपको जो उपाय बताऊंगा वो ज़रूर करिएगा। नींद में भी कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, सपने भी हो सकता है थोड़े डरावने आए, स्पेशली उन चीज़ों के सपने आ सकते हैं जो कि आपके जीवन में आप सोच रहे हैं कि फ्यूचर में मैं ये करूँगा, वो करूँगा, ये होगा, इससे शादी करूँगा, इनसे रिलेटेड चीज़ों के सपने भी आपके आ सकते हैं। शरीर में सुस्ती रहेगी, काम करने की इच्छा में भी आप कमी पाएंगे, लेकिन काम आएगा बहुत ज़रूर और मेहनत करिएगा, ये मेरी सलाह है आपसे। इमोशनली आप यहाँ पे ड्रेन नज़र आते हुए नज़र आ रहे हैं, लोगों को इम्पैथेटिक होकर बात करते हुए भी नज़र आ रहे हैं, यानी कि लोग आएंगे आपके पास अपना दुखड़ा रोने और आप कहोगे कि मैं समझ सकता हूँ, मैं इस जगह था एक टाइम पहले, अब तुम्हें ये करना चाहिए, इस तरह का भी नेचर आपका बनेगा। तो वो उपाय क्या है? सबसे पहला तो इम्पल्सिव डिसीजन मत लीजिए। आलस आएगा, अपने आप को बोलिए आलस जाए भाड़ में, मुझे काम अभी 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 करना है। प्रैक्टिकल होकर फैसले लेने हैं आपको, अपनी ज़ुबान पर काबू रखना है, बहुत ज़्यादा अपने अल्फाजों पर ध्यान देना है, चुन चुन कर शब्दों को बोलना है, अदरवाइज झगड़े लड़ाई हो सकते हैं। आप हनुमान जी की पूजा ज़रूर करेंगे, पीपल के पेड़ पर जल भी हर शनिवार को चढ़ाना आपको यहाँ पर इसकी राय दी जाती है। यहाँ पर आप बेसन के लड्डुओं का दान अगर ज़रूरतमंदों को कर दें, महीने में एक बार कर दें या दो बार कर दें, जो भी आपकी स्थिति बने वो भी आपको अच्छा फल देगा। तो ये था धनु राशि का पूरा राशिफल शनि अस्त के टाइम पीरियड में। अब बढ़ते हैं आगे मकर राशि की तरफ। मकर राशि की बात करें तो ये शनि जो अस्त हो रहे हैं मकर राशि के अंदर, ये आपके दूसरे भाव में बैठेंगे, फाइनेंस को संभालने का यहाँ पर ये काम करने वाले हैं। शनि दूसरे भाव में बैठकर बहुत पैसा देते हैं, अगर सही से देखा जाए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी देते हैं, लेकिन अस्त हुआ शनि लेकिन अस्त हुआ शनि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को खराब कर देता है, इनसिक्योर महसूस करवाता है। साथ ही साथ ये आपकी पेमेंट जो आने वाली है उनको भी अटकाने लग जाता है, पुराने जो खर्चे थे वो भी सामने आ जाएंगे। यहाँ पर बैठा शनि अपनी सातवीं दृष्टि डालता है अष्टम भाव में, जो कि दुख पीड़ा कष्ट का भाव है, इसलिए आपके जो पैसे हैं वो लॉस में, पैसे जो हैं लॉस में जा सकते हैं। यहाँ पे बैठा शनि ईटिंग हैबिट्स खराब करता है, यहाँ पे बैठा शनि धीमे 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 आपके पैसों को आपके पास आने देता है, खर्च के कारण और बहाने भी बनाता है। ये तो आपने सुन ली बुरी बातें, लेकिन यहाँ पर बैठा शनि ससुराल वालों से फायदा करवाता है। यहाँ पे बैठा शनि आपको बहुत ज़्यादा मनी देकर जा सकता है, बस उसकी दो चार बातें आप मान लीजिए, लाइफ को कंफर्टेबल वो कर सकता है। ज़्यादा बेहतर यहाँ का शनि मैरिड लाइफ के लिए होता है। ऐसे लोग रोमांटिक होते हैं और अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताते हैं। थोड़ा सा डिस्कनेक्शन शुरुआती दिनों में आप फील करेंगे, लेकिन आर्गूमेंट्स भी बढ़ सकती हैं, लेकिन उसके बाद ये शनि आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, प्यारा हो जाएगा। यहाँ पर बैठा शनि आपको देखने को मिलेगा कि जो भी चीज़ें आपने बहुत समय से सोच रखी थी कि मैं कभी ये करूँगा, मैं कभी वो करूँगा, ये शनि आते ही वो सारी चीज़ें अब आप करने भी लग जाएंगे। करना क्या है, क्या है वो चीज़ें जो इस शनि को बेहतर बनाती हैं? सबसे पहले कि आपको अब ध्यान क्रिया करनी पड़ेगी। निद्रा योग करिए, अनुलोम विलोम करिए, भ्रामरी प्राणायाम करिए, अपने दिमाग को शांत रखिए। शनि बदलाव लेकर आएगा, चेंज कराने के विचार आपके मन में डालेगा, अपने आप से चलकर बदलाव चेंज आपके सामने आएंगे, कभी नौकरी में, कभी जगह के, कभी एजुकेशन फील्ड में। उन बदलावों को एक्सेप्ट करना है आपको, उनसे भागना नहीं है। शुरुआत में हर एक काम कठिन लगता है, हर एक काम में पीड़ा लगती है कि यार ये हमसे हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, लेकिन आप उस काम को बखूबी करेंगे। ये शनि यहाँ पर आपको बोल कर जाता है। तो इस तरह से मकर राशि वालों, ये शनि आपके लिए बेहतर है। बस आप कुछ चीज़ों का ध्यान दीजिए, कुछ रेमेडीज़ बता रहा हूँ आपको जो आप ज़रूर करिएगा, और वो रेमेडीज़ हैं सबसे पहले कि हनुमान जी की पूजा अर्चना ज़रूर करें। अगर ज्योतिष सीखने की रुचि है आप में, बहुत दिनों से टाल रहे थे, तो ज्योतिष, टैरो रीडिंग, न्यूमरोलॉजी सीखना इस समय आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाला है। और अगर आप ऐसी कोई रुचि रखते हैं तो आप हमारे अकल्ट गुरुकुल संस्थान में जाकर वेबसाइट में अपना मन पसंदीदा कोर्स में लॉगिन कर सकते हैं। रिकॉर्डेड और लाइव हर तरह के बैच यहाँ पर अवेलेबल हैं। काले जादू जैसी चीज़ों में भी आपकी रुचि बढ़ सकती है, भूत प्रेत की कहानियाँ सुनने में आपका मन बढ़ सकता है, क्योंकि आठवां घर इन्हीं सब चीज़ों का तो है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पर बैठा शनि क्या करवाएगा और क्या करना चाहिए उपाय के तौर पे। हनुमान जी की पूजा मैंने आपको बता दी, आ, मैंने आपको बता दिया कि आपको ध्यान करना है, मेडिटेशन करना है और यहाँ पर आपको ज्योतिष सीखना है। यही वो उपाय है। सात मुखी रुद्राक्ष धारण करना एक और अच्छा उपाय है आपके लिए। तो इस तरह से आप अपने शनि को बेहतर बना सकते हैं मकर राशि वाले सभी जात को। वीडियो में आगे बढ़ते हैं अपनी अगली राशि की तरफ, जो कि है कुंभ राशि। कुंभ राशि में शनि देव लग्न में अस्त होंगे। आपके लग्न भाव में से अस्त होकर आपकी पूरी पर्सनालिटी पर असर डालेंगे, क्योंकि कुंभ राशि शनि देव की स्वयं राशि है और जब इसमें ये अस्त होते हैं तो आपकी सेल्फ एस्टीम पर असर डालते हैं। आप जहां खुद को एक्सप्रेस करना चाहेंगे वहां आप खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि शनि देव यहां से तीसरे भाव पर भी दृष्टि डालते हैं, जो कि आपकी बोली का, आपकी इन्फ्लुएंस करने का भाव होता है। जब शनि देव यहाँ बैठकर अस्त हो जाएंगे तो आपको आपकी लाइफ का मीनिंग समझ नहीं आएगा, आप लोगों को अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे और आपकी खुद की इंडिविजुअलिटी पर भी काफ़ी असर पड़ सकता है। यहाँ पर ईगो प्रॉब्लम्स भी देखने को मिलेंगी। आपसे छोटे लोगों के साथ आप ठीक से पेश नहीं आएंगे, जिस वजह से आपको बदतमीज़ की कैटेगरी में भी लाया जा सकता है। शनिदेव यहाँ से अपनी सातवीं दृष्टि आपके सप्तम भाव पर डालेंगे, जो कि आपकी मैरिटल लाइफ को थोड़ा सा ठीक करेगा, अगर आप अभी तक यहाँ पर मैरिड नहीं हैं तो आपको कोई खास प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन अगर आप शादीशुदा हैं या शादी करने की सोच रहे हैं तो यहाँ पर आपको दिक्कत आ सकती है, डिले होगा, थोड़ी तू तू मैं मैं होगी, बिना बात की लड़ाइयाँ होंगी, थोड़ी बहुत अड़चनें आपके वैवाहिक जीवन में पार्टनर के साथ आ सकती हैं। किसी एक पर्टिकुलर आइडिया पर या फिर किसी एक चीज़ पर आप अगर प्लानिंग और स्ट्रेटजी के साथ अगर काम करना चाह रहे हैं तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये इस चीज़ के लिए परफेक्ट टाइम है। business में भी आप देखेंगे कि आपका जो ट्रेड है वो थोड़ा सा स्लो हो रहा है, मध्यम हो रहा है, क्योंकि आप चीज़ों को लेकर इग्नोरेंट हो रहे हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर करते जा रहे हैं, जिस वजह से समस्याएं बढ़ रही हैं। आपकी पब्लिक रेपुटेशन पर भी यहाँ पर थोड़ा सा धक्का लग सकता है, धब्बा भी लग सकता है, जिसलिए आपको ज़रूर बचना चाहिए। इल्ज़ाम भी लग सकते हैं, गलत-गलत लोग चीज़ें भी बोल सकते हैं, इसलिए जब भी आपको टाइम मिले तो कुछ उपाय आप ज़रूर करिएगा। सबसे पहला उपाय तो आपके लिए यही है कि आप जितना हो सके अपना समय निकालिए अपने कामों के प्रति जो आप गलत चीज़ें कर रहे हैं, गलत नहीं कहूँगा कि गलत तो आप कुछ नहीं कर रहे हैं, जिन चीज़ों को आप इग्नोर कर रहे हैं, जो आपको लग रही है यार ये तो छोटी सी बात है, वो छोटी ही बात ही बड़ा बन जाएगी। देखिए देखिए कहाँ पर गलती हो सकती है, कहाँ पर लोग आपकी कमियाँ निकाल सकते हैं, उन्हें ठीक कर दीजिए, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा मुश्किल में आपका समय जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और उपाय की कि यहाँ पर आपको शनि देव को अगर सही करना है तो आपको अपने काम में स्किल स्किलफुल बनना पड़ेगा, अपने काम में और ज़्यादा नॉलेज बढ़ानी पड़ेगी और अपने से जो भी छोटे लोग हैं उनसे बहुत तमीज़ से, बहुत इज्जत से बात करनी पड़ेगी। तो ये था कुंभ राशि के लिए पूरा शनि अस्त होने का टाइम पीरियड। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि कैसा जाएगा मीन राशि के सभी लोगों का ये टाइम पीरियड जब शनि अस्त हो रहे हैं। तो शनि आपके 12वें भाव में अस्त हो रहे हैं। सबसे पहले आपको नींद की प्रॉब्लम करवाएंगे, टेंशन बहुत दे सकते हैं, छोटी-छोटी बातें आपको बहुत बड़ी लगेंगी, आपके अंदर इन्वेस्टमेंट करने की आग उठने लगेगी कि अब मेरे पास पैसा हो गया, अब इसको कहीं ना कहीं अच्छी जगह इन्वेस्ट करना है। सडनली मुझे अब बहुत ज़्यादा ज़्यादा एसेट क्रिएट करने हैं, स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाना है, मंदिरों में जाना है, धार्मिक स्थलों में मुझे जाना है, इस तरह से आपकी यहाँ पर इच्छा बनेगी। दूसरे भाव में शनि की तीसरी दृष्टि पड़ेगी, इसलिए आप फाइनेंशियली इनसिक्योर होंगे, पैसा खर्चा ज़्यादा, कमाई कम, इस तरह के विचार आएंगे। हो ना हो लाइफ में एक्चुअल में वो नहीं पता, पर विचार इस तरह के आएंगे कि आगे क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में मुझे अपने आप को बचा कर रखना है, मैं कैसे अपने परिवार को सेव करूं, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। ससुराल वालों से बातचीत यहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती है या फिर उनकी कोई हरकत आपको पसंद नहीं आ सकती है, जिस दौरान आप थोड़े से परेशान हो जाएंगे, लेकिन आपके ससुराल वाले आपके सपोर्ट में ही खड़े रहेंगे, ऐसा भी देखने को मिलता है। यहीं पर देखा जा रहा है कि जो लोग पैसों को संभालना नहीं जानते उन लोगों को काफ़ी दिक्कत आएगी, पेट की बीमारी के चपेटे में भी आ सकते हैं या किसी वजह से हॉस्पिटल में आना जाना भी हो सकता है।
अब ये मैंने बोला है तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि ऐसे ही बेफालतू भी किसी रीजन से घर के आसपास जो हॉस्पिटल हो वहाँ पे चले जाइएगा ताकि आपको किस्मत ना भेजे। प्रोफेशनल लाइफ में आपके दुश्मन बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लोग ऐसे टकटकी लगा के देखें कि यार ये कैसे आगे बढ़ रहा है, ये कैसे सफल हो रहा है, ये कैसे काम कर रहा है, और वो आपको डिस्टर्ब करना चाहते हैं। इसलिए कभी भी खुलकर लोगों के सामने मत आइए, बढ़ चढ़कर बातें मत करिए। आपके पास कितना धन है, आप कितने सक्सेसफुल हैं, ये सारी बातें लोगों को मत बताइए, इसी में आपका फ़ायदा है। बिल्कुल सिंपल रहिए, आपको देखकर कोई बता ही ना पाए कि आपके पास क्या है और क्या नहीं है। अनऑर्गेनाइज तरीके से अगर काम कर रहे हैं तो दिमाग में बहुत परेशानियां होंगी, चीज़ें भूलने की भी दिक्कत आपको हो सकती है। आपको ऑर्गेनाइज होकर जितना हो सके उतना कार्य करना है। भाग्य का सहारा तो आपको मिलेगा, इस पूरे साल मिलेगा, क्योंकि मीन राशि वालों के लिए ये साल अच्छा ही है मोटे तौर पर। पर आप यहाँ पे देख रहे हो, आप कहोगे कि पंडित जी एक तरफ कह रहे हो आप अच्छा है, एक तरफ ये सारी गिनतियाँ गिना रहे हो। देखो आज मैं आपको ये बातें बता रहा हूँ जिस वजह से आप आगे इन दिक्कतों से बच पाएंगे। आप नज़र देंगे कि भैया कौन है मेरे पीछे जो मेरा किसी भी तरह से नुकसान कर सकता है, और जब आप ये काम करेंगे तो आपके साथ कुछ गलत नहीं होगा। अब उपाय के तौर पर मीन राशि वालों, आपके जो टीचर हैं, जो गुरु हैं, उनके साथ थोड़ा समय बिताइए, थोड़ा कुछ पढ़िए और अपने काम धंधे से रिलेटेड इस बार मत पढ़िए, थोड़ी फिलॉसफी पढ़िए, थोड़ा कभी हिस्ट्री पढ़िए, अपने आप को किसी दूसरे सब्जेक्ट में लेकर जाइए, ये आपके लिए सबसे अच्छा उपाय है। और कोशिश करिए कि अपने घर परिवार के साथ जितना समय बिता सके बिताइए। एक्सरसाइज ज़रूर करिए मीन राशि वालों, आपकी तो साढ़े साती भी चल रही है, इस वजह से यहाँ पर सात मुखी रुद्राक्ष पहनना और पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों ये था प्रभाव सारी बारह राशियों पर शनि देव अस्त होने पर क्या मिलेगा। साथ में जो रेमेडीज़ बताई गई हैं उन्हें ज़रूर फॉलो करिएगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिए और कमेंट में हमें लिखकर बताइए कि कौन से टॉपिक पर आप हमारे फ्यूचर में वीडियोस चाहते हैं। जो भी टॉपिक आप लिखेंगे हम उस पर जल्द से जल्द कोई नया वीडियो क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।